नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं Kahani Kursi Ki, मैं हूं सौरभ शर्मा आपके साथ। और Kahani Kursi Ki में आज भी कहानी दिल्ली की दोस्तों आपको बताएंगे हम, क्योंकि दिल्ली में अभी भी Arvind Kejriwal जेल से सरकार चलाने पर आमादा हैं और अब उन्होंने जेल से एक और दूसरा आदेश जारी कर दिया। हालांकि इस बार उनके मंत्रियों ने, उनकी पार्टी ने वो आदेश की कॉपी दिखाई नहीं, जैसे पिछली बार आ, मंत्री आई थी आतिशी सामने और उन्होंने बाकायदा वो चिट्ठी जारी की थी जिसमें ऊपर लिखा था सरकारी आदेश, office of chief minister of Delhi, ये सारी बातें। इस बार वो कागज उन्होंने नहीं दिखाया। लेकिन सौरभ भारद्वाज जो कि शिक्षा स्वास्थ्य मंत्री भी हैं दिल्ली के, उन्होंने कहा कि इस बार निर्देश मुझे आया है और मुझे Arvind Kejriwal जी ने कहा है कि दिल्ली के अंदर मोहल्ला क्लिनिकों में, दिल्ली के सरकारी अस्पतालों के अंदर दवाएं नहीं मिल रही हैं टाइम, लोगों को टेस्ट टाइम से नहीं हो रहे हैं, इसको देखो और ये सुनिश्चित करो कि ये सब चीजें ठीक से हों। और उन्होंने कहा कि मेरे लिए तो केजरीवाल का आदेश भगवान के आदेश के समान है। और वो कह रहे हैं कि कोई भी और व्यक्ति होता उसको किसकी चिंता होती, अपनी चिंता होती, लेकिन इस वक्त भी जेल में भी या ED की कस्टडी में भी Arvind Kejriwal को दिल्ली की जनता की चिंता हो रही है। उनकी बात मैं आपको सुनाऊंगा और कैसे जेल से धड़ाधड़ Arvind Kejriwal के आदेश निकल रहे हैं, इस पर बीजेपी ने अब एलजी से शिकायत कर दी है, दिल्ली के उपराज्यपाल से कानूनी कार्रवाई की शिकायत की है और कहा है कि यह फर्जीवाड़ा है, फॉर्जरी है, ये चिट्ठियां जाली हैं, ये दिल्ली में बैठकर सरकार, यहीं बाहर बैठकर सरकार चिट्ठियां निकाली जा रही हैं और चीफ मिनिस्टर के दफ्तर का दुरुपयोग किया जा रहा है और इस पर तुरंत रोक लगनी चाहिए और मंत्रियों के ऊपर जो ये आदेश दिखा रहे हैं उनके ऊपर कार्रवाई होनी चाहिए। मनजिंदर सिरसा बीजेपी के नेता, उन्होंने ये चिट्ठी लिखी है और उन्होंने ED को भी चिट्ठी लिखी है। ये कहा जा रहा है कि आपकी कस्टडी से ये चिट्ठियां निकली हैं, तो बताइए सच्चाई क्या है, ऐसा नहीं है तो आप भी कार्रवाई कीजिए इसके ऊपर। उसकी हम लोग बात करेंगे। उससे पहले दिल्ली के शराब घोटाले से जुड़ी जो बड़ी खबर इस वक्त की है वो मैं आपको बता दूं। k kavitha जो कि बीआरएस के चीफ चंद्रशेखर राव की बेटी है, उनको शराब घोटाले में सरकारी गवाह बनाने की तैयारी चल रही है, ऐसा लग रहा है। ये सवाल इसीलिए क्योंकि ED ने आज जब उनकी रिमांड खत्म हो गई और उनको कोर्ट में पेश किया गया तो उनके आगे रिमांड नहीं मांगी। थोड़ी देर पहले k kavitha को दिल्ली के राउज एवेन्यू कोर्ट में पेश किया गया था और यहां ED ने कहा कि वो k kavitha से पूछताछ कर चुकी है, जो भी उनसे सवाल पूछे जाने थे वो सब हो चुके हैं और आरोपियों से उनका आमना सामना भी कराया जा चुका है। लिहाजा अब ED को कविता की रिमांड की जरूरत नहीं है, उन्हें अब न्यायिक हिरासत में भेजा जा सकता है, मतलब उनको जेल भेजा जा सकता है। इसके बाद k kavitha के k kavitha ने बेटे की परीक्षा के नाम पर अंतरिम जमानत की अर्जी लगा दी है, जिस पर कोर्ट ने अपना फैसला सुरक्षित रख लिया है। अतुल भाटिया हमारे सहयोगी इस खबर पर जुड़ गए हमारे साथ। कोर्ट में क्या क्या हुआ अतुल बताइए, और क्या k kavitha वाकई में सरकारी गवाह बनने जा रही हैं?
देखिए सौरभ, अभी की बड़ी खबर यह है कि जो अंतरिम जमानत k kavitha की तरफ से लगाई गई थी उसको राउस एवेन्यू कोर्ट ने खारिज कर दिया है और 9 अप्रैल तक जेल भेज दिया गया है k kavitha को, यानी कि अब जो तिहाड़ जेल में k kavitha रहेंगी। जिस तरीके से अंतरिम जमानत लगाई गई थी उसमें यह कहा गया था कि जो रेगुलर बेल जो k kavitha के वकीलों की तरफ से लगाई गई थी उसमें ये ईडी ने यह कहा कि उनको जवाब देने के लिए टाइम चाहिए, जो कि रेगुलर बेल लगाई गई है। इस पर k kavitha के वकीलों का यह कहना था कि जब तक रेगुलर बेल पर सुनवाई नहीं होती ईडी अपना जवाब जो है वो फाइल नहीं करती जब तक उनको अंतरिम जमानत दी जाए। और इसके ऊपर आधार यह बनाया गया था कि उनके बेटे के एग्जाम है। लेकिन ईडी ने जो आज जेसी की एप्लीकेशन कोर्ट के अंदर लगाई थी सौरभ, वो अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है। ईडी ने अपनी जो जेसी की एप्लीकेशन है k kavitha के खिलाफ, उसमें उन्होंने साफ-साफ लिखा कि ये जिनकी हम जांच कर रहे हैं ये लोग बहुत ही प्रभावशाली हैं, इन लोगों की जांच करना आसान नहीं है। और अब मैं आपको लाइन पढ़ के सुनाऊं कि इस मामले में ईडी की ईडी जो आरोपी की भूमिका की लगातार जांच कर रही है और अपराध के जरिए कमाई गई आय का पता लगाने की कोशिश कर रही है, जो लोग अपराध से आय से जुड़े हुए हैं उनका पता लगाने की कोशिश कर रही है।
जी।
अगर उनको जमानत दी गई तो वो सबूतों को नष्ट कर सकती है और मौजूदा जांच को प्रभावित कर सकती है। और एक ईडी ने इंपॉर्टेंट लाइन यहां लिखी है सौरभ कि आर्थिक अपराध की जांच सामान्य अपराध की जांच से ज्यादा कठिन है, क्योंकि आर्थिक अपराध करने वाले साधन संपन्न और प्रभावशाली हैं, इनकी समाज में गहरी पैठ होती है, अपराध की साजिश बेहद शातिराना तरीके से की गई, इसलिए जांच को आगे बढ़ाना कई बार बहुत कठिन होता है, जो कि पूरी जेसी की एप्लीकेशन के अंदर लिखा है। और यह बताया गया कि 100 करोड़ रुपए की रिश्वत जो है वो किकबैक के रूप में आई और 100 करोड़ रुपया आम आदमी पार्टी के नेताओं को दिए गए।
हम्म हम्म।
दो सौ बयानवे पॉइंट आठ करोड़ रुपए जो है वो इस शराब घोटाले से k kavitha ने कमाए।
ठीक है,
तो पूरा जो ईडी जो कहना चाहती है कि जिनकी हम जांच कर रहे हैं ये बहुत ही प्रभावशाली लोग हैं, ये जो सीएम की बेटी है k kavitha, जो जिनकी जांच कर रहे हैं वो दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal जो ईडी की कस्टडी में है, ये बहुत ही साधन संपन्न लोग हैं और ये जो जांच करना बहुत आसान
ठीक है अतुल, एक तो ये बड़ी खबर आपने बता दी कि इनकी जमानत की अर्जी भी खारिज हो गई है, इनको जुडिशियल कस्टडी में यानी जेल भेजने का आदेश कोर्ट ने दे दिया है। आ, अब क्या इनके सरकारी गवाह बनने को लेकर कोई जानकारी मिल रही है आपको? मुमकिन है ये?
बिल्कुल आगे हो सकता है सौरभ। और हमने आज जब k kavitha कोर्ट रूम के अंदर पहुंच रही थी तो मैंने खुद ये क्वेश्चन k kavitha से पूछा, तो अभी जो उनकी टोन थी, अभी उनका कहना था, वो जय तेलंगाना बोल रही थी, लेकिन उनका कहना था कि वो जो उनके ऊपर ये आरोप लगाए गए हैं, जो अरेस्टिंग की गई है वो इलीगल है, वो इसके लिए लड़ रही है, वो झुकेंगी नहीं। ये क्वेश्चन मैंने उनसे k kavitha से पूछा था कि क्या आप सरकारी गवाह बनेंगी, लेकिन अब जिस तरीके से उनको लग रहा था कि उनको अंतरिम जमानत मिल सकती है और उसके बाद वो फ्री हो जाएंगी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। दस दिन की ईडी कस्टडी में k kavitha रही है, कई लोगों के आमने सामने बिठाकर उनसे पूछताछ की गई।
ठीक है,
ये ईडी ने कोर्ट के अंदर भी कहा कि Arvind Kejriwal को आमने सामने बिठाकर पूछताछ की गई, ये अभी ऑफिशियली डिक्लेयर नहीं किया गया है, नहीं बताया गया है, ना तो कोर्ट में बताया गया और ना ही ईडी ने ऑफिशियली अभी इसकी जानकारी दी है। तो इसके लिए सौरभ थोड़ा इंतजार करना पड़ेगा कि क्या Arvind Kejriwal और k kavitha का आमना सामना ईडी ने करवाया है।
ठीक, अतुल, अतुल बहुत शुक्रिया आपका, बहुत शुक्रिया आपका पूरे अपडेट के लिए। k kavitha की जमानत की अर्जी खारिज, k kavitha को भेजा गया है जेल और सरकारी गवाह वो बनेंगे या नहीं ये कुछ वक्त में साफ होगा। लेकिन पहले जो हमने देखा है वो अक्सर यही हुआ है कि जब जब जो है ईडी ने रिमांड नहीं मांगी है या जब ईडी जो है बेल को अपोज नहीं करती है कभी, वो आगे अगर k kavitha के केस में होगा तो ऐसे लोग जो हैं वो बाद में सरकारी गवाह बन जाते हैं। अब देखना होगा k kavitha अगर सरकारी गवाह बनती है तो मतलब Arvind Kejriwal के लिए तो बहुत बुरी खबर होगी। कि आज की Kahani Kursi के मेहमानों का स्वागत करना चाहेंगे। हमारे साथ हर्ष, हर्षवर्धन त्रिपाठी जी स्टूडियो में, स्वागत है हर्षवर्धन जी आपका। राहुल महाजन जी हमारे साथ हैं, राहुल जी का स्वागत है। प्रोफेसर संगीत रागी हमारे साथ हैं, सर स्वागत है आपका। समीर चौगांवकर जी भी स्टूडियो में, आपका बहुत स्वागत है सर। आ, पहले जरा इसी पर हम लोग बात कर लें। k kavitha को जुडिशियल रिमांड यानी जेल में अब k kavitha, अब उनसे पूछताछ पूरी हो गई है। इसका मतलब Arvind Kejriwal की 28 तारीख को जब रिमांड पूरी हो जाएगी और उनको पेश किया जाएगा अदालत के अंदर दो दिनों के बाद, तो आप ये मुमकिन है कि उनको भी जेल हो या ईडी जो है उनकी आगे हो सकता है एक बार फिर फर्दर कस्टडी मांगे, जैसा k kavitha के केस में दो बार कस्टडी मांगी गई थी। लेकिन जो कुछ हो रहा है ये बता रहा है कि Arvind Kejriwal के साथ भी आगे शायद यही होगा।
नहीं, मुझे लगता है कि इससे आगे की चीज ये है कि Arvind Kejriwal जो कर रहे हैं और जो वो दिखाना चाह रहे थे, अब उसका फर्क कम हो रहा है। यानी एक तरह से कहें ना कि जो जैसे हम कहते हैं कि हाथी के दांत दिखाने के और खाने के और, तो वो थोड़ा फर्क कम हो रहा है। k kavitha की जब गिरफ्तारी हुई थी तभी ये कहा गया था कि भाई इसका मतलब कुछ प्रमाण पक्का वाला मिल गया है, क्योंकि आप k kavitha की गिरफ्तारी क्यों हो रही है? k kavitha की गिरफ्तारी इसलिए हो रही कि वो उस लॉबी का हिस्सा थी जिसने दिल्ली सरकार पर यह नीति और नीति के जरिए लाइसेंस, उसमें बीच में जो पैसे इधर लेन देन हुआ उसका। लेकिन मूल कौन है? मूल तो दिल्ली सरकार है। घोटाला कहां हुआ? दिल्ली सरकार में हुआ। शराब नीति किसने बनाई? मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal ने बनाई। मुझे लगता है कि रिमांड तो निश्चित तौर पर मांगेगी ही मांगेगी। जो ईडी सबसे ज्यादा जो मुश्किल काम है, क्या वो जो वीडियो फेस टाइम से बातचीत हुई उसका रिकॉर्ड अब निकल पाएगा? क्योंकि अब वो कह रहे हैं कि फोन ही गायब है। क्या ईडी के पास वो जो चेन की बात की जा रही है, जिसकी बात की जा रही थी कि गवाह हो जाएंगे कुछ और लोग, k kavitha यहां बनेंगी और जो गोवा के इलेक्शन में जो चुनाव लड़े वो लोग भी गवाह बन सकते हैं, क्या वो सामने आएंगे? उनका कुछ चेन मिल रहा है? और ये सब जांच करने के लिए रिमांड ज्यादा पुख्ता आधार बनता है। और अगर न्यायिक हिरासत में भी जाते हैं तो इसका सीधा सा मतलब हुआ कि अगली जब भी पेशी हो रही होगी तो ईडी के पास बताने के लिए बहुत कुछ होगा। शायद ईडी की तरफ से प्रेस रिलीज में भी उसके बाद कुछ और पुख्ता आए, क्योंकि अभी तक जो जानकारी आ रही थी वो उसके हिसाब से थी कि ये ये चीजें हुई, अब हुई तो उसका कहां कहां असर दिखा, कौन कौन उसके लिंक में था, शायद अब वो भी आएगा, विशेष करके k kavitha के सरकारी गवाह बनने वाली खबर के बाद।
ये खबर जो वैसे आई है वो ये कि जो उनसे मांगा गया कि आपका जो उस वक्त का फोन था जब शराब नीति बनाई थी वो फोन कहाँ है, तो उसके बारे में कोई स्पष्ट जवाब नहीं आया Arvind Kejriwal जी की तरफ से।
फोन था,
ऐसे ही मनीष सिसोदिया के टाइम भी हुआ था, उनसे भी फोन के बारे में पूछा गया तो पता चला फोन नष्ट हो गए हैं, कई फोन टूट गए थे, फोन बदल गए थे। और फोन जो है या इलेक्ट्रॉनिक एविडेंस जो, जो भी गैजेट्स हैं वो बहुत महत्वपूर्ण हिस्सा है इस पूरी तफ्तीश का। राहुल जी
देखिए, ये होता ही इलेक्ट्रॉनिक एविडेंस से ये पता चलता है कि पैसा जो है कहाँ से कहाँ गया, या फिर ये पता चलता है कि क्या मैसेजेस एक्सचेंज हुए, किसने किससे बात की, फिर पैटर्न देखे जाते हैं किससे कितनी बार कब बात हुई है, वो नंबर का मेल किया जाता है, फिर उन नंबरों को ट्रेस किया जाता है और ये भी जानकारी फ़ोन से हासिल हो जाती है आप कहाँ कहाँ ट्रैवल हुए।
हम्म
तो ये सारी जानकारियाँ जो हैं इलेक्ट्रॉनिक एविडेंस के तौर पर जो है सामने आती हैं।
अब कविता अगर बन जाए अप्रूवर तो इसका केजरीवाल जी के लिए कितनी बुरी खबर होगी?
देखिए अभी भी देखिए अभी भी देखिए ईडी को बहुत काम करना इसमें बाकी है। आप इसकी एप्लीकेशन देखिए ईडी की, जो अभी आपके संवाददाता बता रहे थे, ईडी अभी भी कह रहा है कि उसे प्रोसीड ऑफ क्राइम जो है उसको ढूंढना बाकी है। तो प्रोसीड ऑफ क्राइम इस मामले में बहुत ज़्यादा बड़ा एविडेंस है, उसको ईडी जो है जो है तलाशने की कोशिश कर रही है। और इसी कारण ये जो बात वो कह रहे हैं कि ये बहुत प्रभाव वाले लोग हैं। अब देखिए, आम जो अपराधी होता है या फिर जिस पे आरोप किसी पे लगते हैं तो वो ज़रूरी नहीं है कि फ़ोन अपने डिस्ट्रॉय कर दे, तो वो जो है एविडेंस के तौर पर सामने आए, इलेक्ट्रॉनिक गैजेट एविडेंस के तौर पर सामने आते हैं। अगर आप फ़ोन डिस्ट्रॉय कर रहे हैं, अगर आप बाकी सब चीज़ें कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं शक पैदा होता है कि आपने क्या आपने सही किया या गलत किया है। दूसरी ओर देखिए, Arvind Kejriwal की मुश्किलें एक के बाद और बढ़ने जा रही हैं। अब देखिए, एक और बयान जो है वो खैर उसको कैसे लेंगे हम पता नहीं है, लेकिन जो आ, जो खालिस्तानी आतंकी हैं पुन्नू, उन्होंने एक बयान दिया कि उन्होंने 2014 से 2022 के बीच में जो आतंकी संगठन है खालिस्तानी, उन्होंने जो है आपको पैसा दिया।
पन्नू,
अब ये कितना सही या कितना गलत, लेकिन ये सारी चीज़ें भी तो जांच के दायरे में आ जाएंगी कि ऐसा क्या हुआ है, क्या ऐसा पैसा आया है। तो ये सब चीज़ें जो है मुझे लगता है ईडी जो है इस सब की जांच कर रही होगी। और यही कारण है कि Arvind Kejriwal जब उनकी बात आएगी तो ईडी दोबारा उनकी जो रिमांड मांगेगी ताकि वो इस एविडेंस को या इन चीज़ों को उनसे पूछ सके।
अरे प्रोफेसर
नहीं, इसमें इसमें एक चीज और है कि जैसे हम कहते हैं ना कि जैसे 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 पुलिस थोड़ा एडवांस होती जाती है वैसे वैसे अपराधी भी एडवांस होते हैं। तो चलिए अपराधियों का तो समझ में आता है, ये भ्रष्टाचार करने वाले भी शातिर अपराधियों जैसा बर्ताव कर रहे हैं। यानी मंत्री के चार चार पांच पांच छह छह दस दस फोन गायब हो जाते हैं। मुख्यमंत्री जो फोन इस्तेमाल कर रहे हैं वो पूरी तरह से पता ही नहीं है कि कहां है। अब ये मतलब इसको आप किसी भी तरह से देखें तो सामान्य व्यक्ति को ये समझ में आएगा, जैसे शातिर अपराधी काम करते हैं। हम वेब सीरीज वगैरह में देखते हैं कि पहले हम कोई अपराध होता हुआ देखते हैं तो पहले उसका एविडेंस खत्म कर दो, वो पकड़ेगा कहां से। मुझे वो उस तरफ जाता हुआ दिख रहा है और उसके बावजूद अगर इतनी चीजें, इतने लिंक मिल रहे हैं तो इसका मतलब यह है कि ईडी के हाथ बहुत कुछ लगा हुआ है। निश्चित तौर पर प्रोसीड ऑफ क्राइम साफ साफ कहें तो पैसा कहां गया, जिसको बार बार आम आदमी पार्टी के प्रवक्ता पूछते भी हैं, वो एक चीज जरूर है, लेकिन उसके अलावा तार जुड़ते हुए बहुत साफ दिख रहे हैं।
नहीं, लेकिन अगर ये ईडी अभी भी कह रही है कि प्रोसीड ऑफ क्राइम हमको ढूंढना है, हमको उसको जो पूरी चेन है वो हमको बताना, एक बार पता लगानी है, तो आम आदमी पार्टी तो फिर कहेगी कि हम तो शुरुआत से कह रहे हैं, आपको पता ही नहीं है कौन सा पैसा कहां का पैसा कहां गया।
नहीं तो एक दिन में।
कैसे पता चले?
मतलब कहां से आया पैसा, कहां गया पैसा?
इन्वेस्टिगेटिव एजेंसी कोई जादू की छड़ी थोड़ा है कि अच्छा आज पकड़ा है आज ही सब कुछ पता चल जाएगा।
तो दो साल से जांच कर रही है वो।
आप महादेव स्कैम देखिए, उसमें कितने तार कहाँ से उलझे हुए हैं, वहाँ पे कहाँ कहाँ से बातें आ रही हैं। उन्होंने अब जो पता चल रहा है कि उन्होंने पैसा जो है शेयर मार्केट में लगा दिया। देखिए ये जो है ये बड़े कॉम्प्लिकेटेड क्राइम होते हैं और कॉम्प्लिकेटेड क्राइम्स के लिए ही ये एजेंसी बनाई गई है। ये इतने कॉम्प्लिकेटेड क्राइम होते हैं कि किस तरह से पैसा किस तरह से मूव हुआ, उसे किस तरह से ब्लैक से व्हाइट में तब्दील किया गया, ये सारी चीजें होती हैं और ये मुश्किल होती हैं जानना।
देखिए, अब ये जो सवाल ये है कि क्या k kavitha अप्रूवर बनेंगे, अब आप k kavitha की भूमिका को जरा समझिएगा। और अगर ये हो जाता है k kavitha अप्रूवर बनती है तो फिर तो ये पूरा केस ही खुल खत्म ही हो गया फिर समझिए, क्योंकि k kavitha उस साउथ लॉबी को रिप्रेजेंट कर रही है जिस पर आरोप है कि उसने 100 करोड़ रुपए दिए दिल्ली के, दिल्ली में आम आदमी पार्टी को। इस पॉलिसी को बनवाने में उसका हाथ है और इस पॉलिसी के जरिए उसने तो माल कमाया ही कमाया, आम आदमी पार्टी को उसने 100 करोड़ रुपया दिया, ये ईडी का इल्जाम है। और साउथ लॉबी की मुखिया k kavitha है, तो अगर आप k kavitha अप्रूवर बन जाती हैं या उनको बनाने में कामयाब हो जाती है ईडी, तो फिर तो ये केस बिल्कुल खुल गया, फिर तो वो सब कुछ बताएंगे क्या क्या हुआ था, अगर आरोप सारे सही हैं तो।
देखिए देखिए सौरभ, जो k kavitha का यदि हम बयान पिछले दिनों का ले लें कोर्ट से बाहर निकलते हुए, तो पिछली दफ़ा जब वो पत्रकार ने उनसे पूछा तो उन्होंने कहा मेरे खिलाफ जो भी आरोप हैं वो राजनीति से प्रेरित हैं, मेरा कोई इसमें इससे लेना देना नहीं है। आज भी उन्होंने जय तेलंगाना की बात की, तो इससे अभी तक के उनके कल जाकर के क्या होता है मैं कहना, ये कहना बड़ा मुश्किल है। और दो तीन दिन पहले हम लोग ये चला भी रहे थे कि शायद वो अप्रूवर बन जाए। दूसरी बात हम लोग ये भी चला रहे थे कि जो प्रोसीड्स ऑफ क्राइम्स के अंदर जो है हम लोग ये जिक्र कर रहे थे कि गोवा के पंद्रह जो, जो आम आदमी पार्टी के जो उन्होंने जिन्होंने इलेक्शन कॉन्टेस्ट किया, उन्होंने कहा था कि हमको पैसे मिले हैं और यदि वो गवाही देने के लिए तैयार हो जाते हैं तो बहुत सारी चीज़ें खुलेंगी, लेकिन इसको खोलने में वक्त लगेगा।
प्रत्याशी है
अभी कम से कम ये एक निश्चित तौर पर दिख रहा है कि k kavitha अभी अप्रूवर की भूमिका में नहीं है और ये उनकी बातचीत और उनकी भाषा से हम लोग अभी तक डिकोड जो कर पा रहे हैं वो है।
नहीं है, बिल्कुल बिल्कुल ठीक।
कल जाकर के हो जाए तो इसमें कोई दो राय नहीं है।
देखिए, पहले जो अप्रूवर बने वो ये जो लंबे जेल में रहे हैं,
और दूसरी बात, हाँ, दूसरी बात, दूसरी बात, यदि वो अप्रूवर बन जाती हैं तो इसका मतलब है कि फिर सारी जो है वो चीजें परतें खुल करके बाहर आ जाएगी। तब फिर Arvind Kejriwal का परमानेंट व्यवस्था जो है वो तिहाड़ी होगा, उसके अतिरिक्त और कुछ नहीं होगा। क्योंकि k kavitha ही वो, वो सूत्रधार है जिनके बारे में हम लोग शुरू से बात कर रहे थे कि विजय नायर पकड़े गए, अमुक व्यक्ति पकड़े गए, अमुक व्यक्ति पकड़े गए, इन सारों की हाँ, सबसे बड़ी बात थी ये जिक्र ही चल रहा था कि k kavitha को गिरफ्तार क्यों नहीं किया गया है, और वो सुप्रीम कोर्ट का उनके जो जो फैसला सुप्रीम कोर्ट का जो एक उन पर था कि भाई आप तेरह मार्च तक उनको गिरफ्तार नहीं कर सकते, इसके कारण हुआ।
Arvind Kejriwal और k kavitha की बात हुई,
जैसे ही वो तेरह मार्च की गिरफ्तारी का वो खत्म होता है पीरियड, उनको गिरफ्तार कर लिया जाता है।
लेकिन सर आप जो बात की मैं बिल्कुल सहमत हूं, मुझे तो नहीं लगता कि कविता की कविता अप्रूवर बनेंगी। भाई देखिए दो ही तो, अगर आरोपी देखें तो दो ही ईडी, बकौल ईडी दो ही तो मुख्य आरोपी हैं, Arvind Kejriwal और k kavitha.
अभी अभी फॉर the time being मुझे बिल्कुल।
एक ने पैसे दिए, दूसरे ने पॉलिसी बनाई।
बिल्कुल नहीं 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 साथ में मन, नहीं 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 वो,
नहीं नहीं, मुख्य मुख्य
पैसा कहां से चला?
देखिए
ठीक बात है,
पैसा पैसा,
देखिए देखिए लेकिन लेकिन
साउथ से चला,
पैसा चला है
ध्यान ध्यान रखिए,
साउथ से।
हैदराबाद से।
नहीं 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 पैसा चला साउथ से, आया आम आदमी पार्टी ने।
हाँ,
आम आदमी पार्टी में किन किन लोगों की भूमिका थी, उसमें मनीष सिसोदिया भी हैं, ये भी हैं, सारे लोग।
मुख्य तो, तो मैं तो कह रहा हूं उनसे ऊपर अब केजरीवाल हो गए ना।
हाँ
ईडी ने कह दिया ये मुख्य साजिश करता है।
हाँ, वो सही बात है, वो सही बात है।
वही जो हम लोग बात कर रहे थे।
देखिए आपकी कविता कह रही है मनी लॉन्ड्रिंग का केस नहीं है ये, ये पॉलिटिकल लॉन्ड्रिंग का केस है। वही जो बात हम लोग कर रहे हैं। अब देखिए कभी भी आपने, मुझे तो याद नहीं, बाकी लोग मुझसे ज्यादा जानकारी बताएंगे, कोई भी ऐसा कोई केस हो और ऐसा ही इतना ऐसा कोई कॉम्प्लिकेटेड केस हो, उसमें कभी कोई बड़ा आरोपी जो होता है और खासकर कोई पॉलिटिशियन, वो कभी अप्रूवर नहीं बनता है।
बिल्कुल असली बात वही
कभी वो सरकारी, वो कभी एडमिट नहीं करेगा कि हाँ मैंने ये किया था और मैं सरकारी गवाह बन गया हूं, मैं बाकी बातें जो आपको बता देता हूं। ऐसा कभी होता नहीं है।
नहीं नहीं सौरभ,
ये कविता की बात सुनवा देता हूं सर, फिर आता हूं।
BJP, the other has given 50 crores to BJP and the other is been given a ticket from BJP. So this is a political laundering case, not a money laundering.
तो k kavitha कह रही है मैंने कुछ किया नहीं है, ये फ्रॉड केस है, फर्जी केस है और आ, मुझे फंसाया जा रहा है, ये मनी लॉन्ड्रिंग का मामला नहीं है, पॉलिटिकल लॉन्ड्रिंग का ये मामला दिखाई दे रहा है।
सौरभ एक चीज तो बड़ा साफ दिख रहा है कि जो राजनीतिक अपराधी होते हैं, ये क्रिमिनल से कोई कम इनकी मोटी चमड़ी नहीं होती है। आप इनको रगड़ते रहिए, रगड़ते रहिए, आप देखिए Arvind Kejriwal की कितनी मोटी चमड़ी है। k kavitha, सबका ये मानना है, सबका ये मानना है कि k kavitha सूत्रधार हैं इसके, लेकिन जो भाषा है उनकी वो साफ साफ इससे इनका, क्योंकि देखिए इनको बड़े बड़े वकील मिलते हैं, बड़े बड़े वकीलों की सलाह इनको यही होती है, आप इसे मत स्वीकार करिए, बाकी हम लोग कोर्ट में देख लेंगे।
हम्म सर वो बात, दूसरा ये नेता लोग हैं,
हाँ
एक्चुअली राजनीति
अगर कुछ गलत किया है मान लेंगे तो राजनीति खत्म,
असली मसला
नहीं नहीं, इनकी राजनीति इतनी राजनीति, इनकी राजनीति तो कुछ नहीं है, इनके पिता की राजनीति खत्म हो जाएगी।
इनकी अपनी अपनी नहीं पिताजी की भी राजनीति खत्म हो जाएगी, पिताजी की खत्म, बिल्कुल खत्म हो जाएगी। तो इनका तो मुझे नहीं लगता अप्रूवर बनने का दूर दूर तक कोई इरादा है। अब ईडी को मेहनत करनी पड़ेगी इन, इनको, इनके ऊपर भी दोष साबित करने के लिए, और फर्दर अगर और भी लोग Arvind Kejriwal और बाकी लोग आरोपी हैं तो उनके ऊपर भी। समीर जी,
देखिए, k kavitha अगर अप्रूवल बन भी जाते तो मुझे लगता है कि बहुत आसान नहीं होगा ईडी के लिए अप्रूव करना। पहले भी सात लोग अप्रूवल बन चुके हैं इसके अंदर, समीर महेंद्रू बन चुका है। देखिए पूरा जो मामला है पैसा हवाला का रहता है और हवाला के पैसे के लिए कहा जाता है कि हवा, हवाला का पैसा हवा, हवा में उड़ते हुए पूंजी है जो किसी के हाथ में नहीं आती, उसका कोई हिसाब नहीं रहता, वो सिर्फ एक पर्ची पर पैसा चलता है। ईडी को यह प्रूव करने के लिए कि हैदराबाद से ये पैसा चला और ये आम आदमी पार्टी के पास आया पहुंचा और इन्होंने इसे गोवा में इस्तेमाल किया, इसके लिए उन्हें पैसों का ट्रैक रिकॉर्ड देखना पड़ेगा और वो लिंक जोड़ना पड़ेगी। चूंकि ये पैसा पूरा हवाला से आता है तो बहुत मुश्किल है, और पैसा कोई Arvind Kejriwal ने हाथ में लिया नहीं होगा। हवाला का पैसा संदेश के माध्यम से आता है, संदेश के माध्यम से डिलीवर हो जाता है। तो अगर गोवा के जो उम्मीदवार आपके रहेंगे वो ये कहते भी है कि हमें पैसा मिला है, तो उन्हें ये प्रूव करना बहुत मुश्किल होगा कि ये पैसा आपको हवाला के माध्यम से आया है।
आधी आधी नोट भी जोड़ के
मुझे लग रहा है, और आप देखेंगे इंडिया के अंदर 90% जो इस तरह के केसेस होते हैं फाइनेंशियल क्राइम के, उसमें भारतीय कोई भी एजेंसी इतनी एक्सपर्ट नहीं है कि वो हवाला के लिंक जोड़ सके। ये जरूर पता कर लेते कि पैसा आया है, लेकिन वो कोर्ट में ये प्रूव नहीं कर पाते कि हवाला का पैसा था, इस माध्यम से आया। वो पैसों में इतने ज्यादा इन्वॉल्वमेंट
नहीं।
आप कह रहे हैं हवाला का पैसा हवा में चलता है, मतलब पैसा आया कहां से, कैसे आया, ये तो पता नहीं चलेगा, लेकिन पैसा खर्च हुआ होगा तो पता चलेगा ना।
रहती है, इस खर्च होगा। लेकिन ये ईडी को एस्टेब्लिश करना कि ये पैसा हवाला से आया था, कविता कह सकती है, समीर महेंद्रू ने कह दिया और सरकारी गवाह बन चुके, उन्होंने कहा मैंने एक करोड़ रुपया दिया है, अभी तक उसकी लिंक एस्टेब्लिश नहीं हो पाई कि वो पैसा किस माध्यम से और कैसे डिलीवर हुआ है।
हम्म।
तो जब पैसा चल, पैसा चलता है तो इसके लिए बहुत मुश्किल होता है ईडी के लिए।
आम आदमी पार्टी यही तो कह रही है, आप इसने कह दिया, उसने कह दिया, फलाने ने कह दिया, ये इस, आपका केस सारा जो है किसने क्या कहा उस पर बेस्ड है, सबूत के तौर पर कुछ नहीं है किसी के पास।
तो बिल्कुल बिल्कुल, और कोर्ट भी ये बात ध्यान रखती है, और कोर्ट में भी, और कोर्ट में भी ये देखा जाता है, और कोर्ट के अंदर भी अप्रूवल को बहुत आसानी से नहीं लिया जाता, क्योंकि कोर्ट मान के भी चलता है कि अप्रूवल अपने आप को बचाने के लिए किसी का नाम ले सकता है।
सौरभ,
तो अप्रूवल बहुत, मतलब बहुत ऑथेंटिक व्यक्ति नहीं होता कि जो आरोपी अगर वो अप्रूवल बन जाता है तो कई बार कोर्ट में यह भी माना जाता है कि वो अपराधी और अपने को बचाने के लिए उसको सामने वाले का नाम दिया है।
देखिए मेरे ख्याल में सर ईडी के पास जो सबसे बड़ा प्रमाण है वो यही है कि बाकी बातें तो सब कुछ है कि आपने पॉलिसी बदली क्यों, आपने होलसेलर को पांच पांच परसेंट की जगह बारह परसेंट प्रॉफिट दिया किस बात के लिए?
सौरभ, परसेंट।
नहीं नहीं नहीं, वो तो नीति नीति तौर पर हम कह सकते हैं कि भाई देखिए वो वो आम
हाँ, किस लिए दिया?
वो तो रेवेन्यू रेवेन्यू इकट्ठा करने के लिए वो बनाया जा
आदमी देखिए नीति
तो होलसेलर को हम दुगना प्रॉफिट दे
सकता
आप
देंगे,
तो जो भाई बेसिकली ये तो रेवेन्यू का काम है ना कि रेवेन्यू कमाने के लिए आपने क्या किया।
देखिए इसलिए
देखिए इसमें बड़ा इंपॉर्टेंट है कि प्रोसीड ऑफ क्राइम आए। आप अप्रूवर बन जाएंगे तो आपको k kavitha को पार्डन करना पड़ेगा, बिना पार्डन किए आप उसे अप्रूवर नहीं बना सकते। तो यानी k kavitha को पहले आप पार्डन करेंगे, हाँ पार्डन करेंगे, उसके बाद वो अप्रूवर बनेगी, उसके बाद वो बयान देगी।
पार्डन से पहले वो गलती तो माने अपनी,
अब जो मेरे सहयोगी कह रहे थे कि देखिए अगर पार्डन करके एक व्यक्ति को आप अप्रूवर बनाते हैं तो वो संशय तो तब भी रहेगा कि वो आखिर अपने आप को बचाने के लिए बयान दे रहे हैं। तो इसीलिए इसीलिए जो प्रोसीड ऑफ क्राइम है, जो प्रोसीड ऑफ
तो बहुत केस है इस तरह के जिसमें अप्रूवल की बात को कोर्ट ने गंभीरता से लिया नहीं है।
बिल्कुल
क्राइम है उसका मिलना बेहद जरूरी है इसमें।
तो कहां से मिलेगा सर पैसा, कहां बोला, यही तो सबसे बड़ा सवाल है, कहां है वो पैसा?
देखिए अभी अभी ये सवाल लोगों के आते हैं तो अभी एक सज्जन पूछ रहे हैं कि अच्छा ये बताइए, कोई दो नंबर का पैसा कमाए और जाके कहीं किसी भी जगह जुए में, किसी और काम में, और कोई उसके शौक हो सब में खर्च कर दे, वो पैसे सब गायब हो जाएं और कल को पता चले कि उसने दो नंबर से कमाया है, वो पता लग गया ऊपर, तो क्या जहां पैसा गया है, गायब हुआ है, वो नहीं मिला इसलिए अपराधी नहीं होगा वो?
लेकिन
देखिए मैं इसके जवाब दे देता हूं।
नहीं
नहीं
देखिए
साबित होगा तब ना।
नहीं, ये ये जो साबित है, देखिए पहला क्या है, पॉलिसी policy intention, policy
सीबीआई सीबीआई जब करप्शन के केसेस में पकड़ती है,
exactly मैं वही कह रहा था, पॉलिसी इंटेंशन है मेन चीज।
intention एकदम क्लियर है और वो बहुत जबरदस्त है। आप किसी भी जगह पर सीधे सीधे सरकार का हित देखेंगे या उसका लाइसेंस देने, जिसको लाइसेंस दे रहे हैं उसका हित देखेंगे।
देखिए आप आप ध्यान दीजिए, जब सीबीआई करप्शन के केसेस में पकड़ती है तो जानबूझ के कोशिश करती है कि रंगे हाथों व्यक्ति पकड़ा जाए, रिश्वत लेते हुए रंगे हाथों व्यक्ति पकड़ा जाए, इसीलिए नोटों पर मार्किंग की जाती है उन नोटों पर जो कि रिश्वत के तौर पे दिए जा रहे होते हैं।
जाए।
तो इसलिए मैं ये कह रहा हूं कि एविडेंस किसी भी चीज में वो पुख्ता एविडेंस की जरूरत बहुत है।
आप आप कुछ कह रहे थे
नहीं नहीं, मैं वही कह रहा हूं, ये बिल्कुल ठीक बात है जो राहुल जी ने बताया वो एकदम सच है। लेकिन ये जो ईडी का मामला आया, ये आया ही इसीलिए है। आप इसको समझिए, जब आपका इंटेंशन दिख रहा है, पॉलिसी से सरकार की बजाय लाइसेंस लेने वाले को लाभ दिख रहा है, जहां दुकान नहीं होनी चाहिए वहां दुकान हो गई, यानी हवा में दुकान हो गई। अब ये सारी चीजें मिलाकर दिखाती कहीं ना कहीं कुछ गड़बड़ हुई। अब वो गड़बड़ हुई तो कहां हुई, तो पकड़ में आता है कि एक साउथ लॉबी है जिसका शराब बेचने वाला वो यहां आता है और जिसके बीच में मीडिएटर का काम k kavitha करती है। वो पैसा कहां कहां जाता है, पंजाब और गोवा के चुनाव में जाता है। कौन कौन उसमें इन्वॉल्व रहता है, तो किसके किसके घर पर मीटिंग होती है, उसमें संजय सिंह भी पकड़ में आते हैं, मनीष सिसोदिया सीधे सीधे उस पॉलिसी को बनाते हैं, और उस सब के ऊपर जो इनका मीडिया मैनेजमेंट, पीआर मैनेजमेंट वाला आदमी रहता है आम आदमी पार्टी के, जिसको ये सारा मैनेजमेंट देते हैं इवेंट का, विजय नायर, उससे जब बात करके कहते हैं Arvind Kejriwal कि हमारा आदमी है, भरोसे का आदमी है, इसके साथ आप कुछ भी कर सकते हैं, यानी हमारे बिहाफ पर आप कोई भी मॉनेटरी गेन भी चाहिए तो वो ले सकता है।
विजय नायर। तो ये सब क्या सर, मैं तो कानूनी भाषा नहीं जानता, सर्कमस्टेंशियल एविडेंस एविडेंस कहलाएगा क्या ये सब?
देखिए देखिए जो क्रिमिनल मैटर होता है, हाँ क्रिमिनल मैटर होता है, मेरे मुझे बहुत बहुत ज़्यादा लीगल जानकारी नहीं है, लेकिन कोराबोरेटिव एविडेंस के तहत जो है क्रिमिनल ऑफेंस में काम होता है, उसके आधार पर आप जेल जा सकते हैं, उसी आधार पर प्रूफ होता है।
सर ब्रेक लेना पड़ेगा शॉर्ट में प्लीज,
कोई आवश्यक नहीं है कि जो मनी ट्रेल की बात जिसके बारे में कहा जाए, प्रोसीड्स ऑफ द क्राइम, कि आप किसी के यहाँ से वो 10 करोड़ पकड़ा जाए, 20 करोड़ पकड़ा जाए, ऐसा अरे भाई आज के दिन में वो कैसे पकड़ा जाएगा?
तभी वो माना जाएगा अपराधी। ठीक है सर।
जो पैसा लेने वाला है यदि वहां तक पहुंच जाती है ईडी तो स्वाभाविक है कि उसमें उसमें Arvind Kejriwal प्रूफ।
अच्छा, तो इसीलिए।